आंध्र प्रदेश में भारी बारिश के बाद बाढ के कारण तबाही मच गई मुख्यमंत्री एन चंद्रबाबू नाइडू क्षतिग्रस्त इलाकों का दौरा कर रहे हैं जब मुख्यमंत्री मधुरानगर के बुडामेरू के दौरे पर थे और रेलवे ब्रिज पर चलते हुए इलाके का जायजा ले रहे थे इस घटना का विडियो भी सामने आया है इसमें साफ देखा जा सकता है कि मुख्यमंत्री रेलवे ब्रिज पर चलकर बाढ़ प्रभावित इलाकों का जायजा ले रहे हैं तभी एक तेज रफ्तार ट्रेन उनके पास से होकर गुजरी गनी मत रही कि उन्हें कुछ नहीं हुआ वहां मौजूद सुरक्षा कर्मी ने तुरंट मुख्यमंत्री को घेर लिया और कुछ ही दूरी से ट्रेन निकल गई ट्रेन के अंदर बैठे यात्रियों ने सीएम नाइडू के फील्ड वर्क की सराहना की भारी बारिश के कारण राज्यभर में करीब 6 लाख लोगों को विस्थापित होने पर मजबूर होना पड़ा है प्रधान मंत्री नरेंधर मोधी के निर्देश पर केंद्रिय करिशी मंत्री शिवराज सिंग चौहान ने गुरुवार को बाधबारिश से बुरी तरह बेहाल आंध्रप्ριदेश के विजवाडा का जायजा लिया हालांकि इससे पहले PM मोदी ने आंधर प्रदेश के CM चंदरबाबू नाइडू से फोन पर भी बात की थी